कहते हैं, संभोग प्राकृतिक के अनमोल उपहार में से एक है, जो मनुष्य के जीवन को खुशहाल बनाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। मनोविज्ञान कहता है, संभोग ही एक ऐसी चीज है जो रिश्तों में गहराई और मिठास लाती है। मनोविज्ञान कहता है, अगर कोई महिला संभोग क्रिया की अभ्यस्त हो तो वह किसी मर्द को देखकर ही उसके नियत का पता लगा लेती है। महिलाओं के बारे में आपको यह बात मालूम होनी चाहिए, जो महिला इतराकर चलती है वह काफ़ी रोमांटिक होती है। यदि कोई शादीशुदा औरत आपकी तरफ झुकती है या आपसे नज़रें मिलती है तो उसका इशारा ये हो सकता है कि वापस संबंध चाहती हैं। पुरुषों का भोलापन, पुरुषों की समझदारी और पुरुषों का प्यार एक महिला प्रत्येक पुरुष में यह ज़रूर तलाशती है। मनोविज्ञान के अनुसार विवाहित महिलाओं को किसी दूसरे पुरुष की तरफ आकर्षित होना सामान्य है, क्योंकि शादी के बाद आकर्षण खत्म नहीं होती है। मनोविज्ञान के अनुसार जिसकी पत्नी मीठा बोलने वाली है वो भाग्यशाली है। ऐसी महिलाएं कहीं भी रहें उसके संबंध सभी से अच्छे रहते हैं। मर्द का नज़रिया उस वक्त गलत हो जाता है जब अपनी पत्नी के बावजूद भी पराई औरत पर नज़र डालता है। संभोग सुख उन महिलाओं को नहीं मिल पाता है जो संबंध में ज़्यादा शर्माती है और इस विषय में बात नहीं करना चाहती है। संभोग का ज्ञान स्त्री और पुरुष दोनों को होना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि प्यार और संभोग जीवन का पहिया है जो एक दूसरे के बिना अधूरे है।